आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक है प्रोटोप्लास्ट कल्चर और somatic hybridization. इसके अंदर जिसे जीव द्रव्य संवर्धन और कायिक संकरण कहते हैं। ये क्या है प्रोटोप्लाज्म कल्चर? तो हमें पता है कि कोई भी कोई जो सेल होती है, कोशिका होती है, उस कोशिका के अंदर बाहर की ओर कोशिका भित्ति पाई जाती है, उसके अंदर की ओर प्लाज्मा मेम्ब्रेन या प्लाज्मा झिल्ली पाई जाती है और अंदर की ओर जीव द्रव्य पाया जाता है और केंद्रक। इसके अलावा जितना भी कोशिका द्रव होता है उसके अंदर सेल के ऑर्गन्स प्रेजेंट्स होते हैं। तो यहाँ पर जब किसी भी सेल का हमें जीव द्रव्य प्राप्त करना होता है तो सेल के जो बाहर आ, आ, सेल वॉल जो पाई जाती है उस सेल वॉल को एंजाइमेटिक क्रिया के द्वारा और मैकेनिकल यांत्रिक क्रिया के द्वारा उसको यांत्रिक क्षति के द्वारा उसको हटाकर प्लाज्मा झिल्ली युक्त जीव द्रव्य को हम प्राप्त कर सकते हैं। और फिर उस कोशिका का जब हम संवर्धन करते हैं, कल्चर करते हैं, तो हम उसे जीव द्रव्य संवर्धन या कायिक संवर्धन कहते हैं। तब हम देखते हैं कि यहाँ पर अगर हम आ, किसी भी कोशिका को अगर हम कल्चर करें, संवर्धन करें, तो उसके लिए क्या-क्या होना चाहिए, कौन-कौन से मेथड्स हम किसी कोशिका को कल्चर के अंदर कर सक उपयोग मेथड का उपयोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि हमारे जहाँ डायग्राम के अंदर दिखाया गया कि एक प्लांट सेल है, उस प्लांट सेल के अंदर साइटोप्लाज्म, सेल वॉल और प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है। उस सेल को जब हम किसी भी चाहे तो एंजाइमेटिक क्रिया या मैकेनिकल स्ट्रेंथ के द्वारा जब हम उसको उसकी सेल वॉल को डैमेज कर देते हैं तो फिर उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो प्रोटोप्लाज्म प्राप्त किया जाती है उसे हम प्रोटोप्लास्ट कहते हैं, जीव द्रव्यक कहा जाता है। और इसके अंदर जो है वो इसके द्वारा हम किसी भी ऐसे प्लांट को ग्रोथ करवा सकते हैं जो कि जेने जीन्स और जेनेटिकली वायरस फ्री और बैक्टीरिया फ्री होता है और किसी भी डिजीज़ से रेजिस्टेंस पावर उसके अंदर डेवलप की जा सकती है और उससे कंप्लीट प्लांट का निर्माण किया जा सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम अगर इसकी हिस्ट्री को देखें तो हिस्ट्री में अगर हम देखें तो आ, किस तरह से प्रोटोप्लाज्म जो संवर्धन तकनीक है उसमें होता था किसी यहाँ पर सबसे पहले जो वैज्ञानिक है उन्होंने टमाटर की जो सेल है उसके ऊपर काम किया और उसके ऊपर उन्होंने प्रोटोप्लाज्म उनसे आइसोलेटेड किया। फिर उन्होंने अलग अलग वैज्ञानिकों ने निकोटिन या टैबेकम और तंबाकू जिसे हम कहते हैं, उससे सेल को आइसोलेटेड किया और फिर दो अलग अलग तरीके के प्लांट्स की सेल को फ्यूज़ किया और उसको हाइब्रिड करके एक नए प्लांट का फॉर्मेशन किया। तो इस टेक्निक है, इस टेक्निक के द्वारा हम यहाँ पर देखेंगे कि किस तरह से इसके लिए विधियाँ काम में ली जाती हैं। तो यहाँ पर दो तरह की विधियाँ प्रोटोप्लास्ट को आइसोलेटेड करने के लिए काम में ली जाती है। सबसे पहली जो मेथड है उसको हम मैकेनिकल मेथड कहते हैं, यांत्रिक विधि कहते हैं, जिसके द्वारा हम प्रोटोप्लास्ट को प्राप्त कर सकते हैं। जिसके अंदर देखिए किसी भी सेल का जो प्रोटोप्लास्ट है उसके अंदर सेल को पहले हायर कंसंट्रेशन युक्त मीडियम के अंदर रखा जाता है और ये जो प्लांट सेल होती है उनको सबसे पहले उनको स्टेलाइज कर लिया जाता है, निर्जमित कर दिया जाता है और फिर उनको हाई कंसंट्रेशन युक्त मीडियम के अंदर रखा जाता है और मीडियम के अंदर रखने से उसका जो प्रोटोप्लास्ट होता है वो सिकुड़ जाता है। डायग्राम में आप देख सकते हो सिकुड़ जाता है और सिकुड़ जाने के कारण इस सॉल्यूशन के अंदर जो हम थर्टीन परसेंट मैनिटोल का यूज़ कर सकते हैं या हम सार्बिटोल का यूज़ कर सकते हैं इस सॉल्यूशन के अंदर, या फिर हम टू परसेंट पॉलीफिनाइल पायरोलोडीन का यूज़ हम इसके सॉल्यूशन के लिए कर सकते हैं मैकेनिकल मेथड में। तो यहाँ पर हम जब इसका यूज़ करते हैं तो प्रोटोप्लाज्म इसका सिकुड़ जाता है। अब इस प्रोटोप्लाज्म को हम वापस इससे सेल से निकालने के लिए इसको लो कंसंट्रेशन युक्त कम सम कम सांद्रता युक्त माध्यम के अंदर रख देते हैं और माध्यम में रख कर फिर उस प्रोटोप्लास्ट को प्राप्त कर लिया जाता है। लेकिन इस विधि के द्वारा है जो बहुत ही लंबे समय के बाद प्रोटोप्लास्ट को प्राप्त किया जाता है, तो ये बहुत और कम मात्रा में से प्रोटोप्लास्ट प्राप्त होते हैं। तो इसके लिए इसके अलावा हम दूसरी विधि जो होती है जैसे इसे हम एंजाइमिक मेथड कहते हैं, उसका उपयोग हम करते हैं। दिखाई गई जो डायग्राम है उसके अंदर हमने एंजाइमेटिक मेथड का उपयोग किया है और एंजाइमेटिक मेथड के अंदर जो देखिए कहना हमने जो आइसोलेटेड सेल होती है, तो इस दिखाए गए डायग्राम के अंदर जो हमने लो कंसंट्रेशन के अंदर जो सेल रखी थी उसके अंदर प्रोटोप्लाज्म जो था वो उसने चारों तरफ से अपने आप को कवर कर लिया है और अब इस प्रोटोप्लास्ट को हम किसी भी चाकू की सहायता से सेल को कट कर देते हैं, सेल वॉल को, और फिर प्रोटोप्लास्ट को आइसोलेटेड कर दिया जाता है। देखिए डायग्राम के अंदर दिखाया गया। जो द्वितीय विधि है उस विधि को हम एंजाइमेटिक विधि कहते हैं। तो ये जो डायग्राम दिखाया गया ये एंजाइमेटिक मेथड के अंदर दिखाया गया था, जिसमें कोई भी प्लांट की हम अगर जो कि प्लांट की लीफ हम अगर लेते हैं तो उसको पहले स्टेलाइज किया जाता है और स्टेलाइज करने के लिए हम लगभग सेवेंटी परसेंट जो है अल्कोहल जो है वो दो मिनट के लिए उससे वॉश करते हैं। सेवेंटी परसेंट अल्कोहल से उसको दो मिनट के लिए वॉश करते हैं। उसके बाद जो है उसको सोडियम हाइपोक्लोराइड युक्त जो मीडियम होता है उसके ऊपर उसको सॉल्यूशन जो होता है उसके ऊपर उसको थर्टी मिनट के लिए, लगभग तीस मिनट के लिए उसको उसके ऊपर रखते हैं तो वो पूरी की तरह से स्टेरिलाइज हो जाती है, निर्जमिकित हो जाती है। और अब इस लीफ को जो कि सोडियम हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन में रखी गई थी, अब इसे वापस स्टेरिलाइज डिस्टिल वाटर से वॉश कर दिया जाता है। और वॉश करने के बाद अब हम इसकी जो लीफ होती है, इस लीफ की जो लोअर एपिडर्मिस होती है उसको चिमटी की सहायता से लोअर एपिडर्मिस को, निचली सतह को हम हटा दिए देते हैं। और जो लीफ होती है थर्ड प्रोसेस के अंदर अब इस लीफ के हम छोटे छोटे सेगमेंट्स कर लेते हैं। चौथे प्रोसेस के अंदर जो हम जो लीफ होती है उसको कुछ सॉल्यूशंस के अंदर डाल देते हैं, जैसे जिससे कि उस लीफ के अंदर पाई जाने वाली जो सेल वॉल होती है, सेल के अंदर जो सेल वॉल होती है वो डिफरेंट टाइप के जो एंजाइम्स होते हैं उनसे रिएक्शन करती है और सेल वॉल जो है वो डिसअपेयर हो जाती है। जैसे इसके लिए हम सेल्यूलेज एंजाइम्स का उपयोग करते हैं या और हेमी सेल्यूलेज एंजाइम्स, जिससे कि जो एंजाइम्स हैं, जो सेल वॉल है, इनसे ही मिलकर बनी होती है। जैसे सेल्यूलोज है, हेमी सेल्यूलोज से बनकर बनी, तो इसी तरह हम यहाँ पर एंजाइम जो है वो सेल्यूलेज एंजाइम्स और हेमी सेल्यूलेज एंजाइम्स का उपयोग हम इसके लिए करते हैं और पेक्टिनेज एंजाइम्स का भी उपयोग इसके लिए किया जाता है। लेकिन अब यहाँ पर कंडीशन आती है कि जैसे हम सेल वॉल को डिसअपेयर करते हैं तो यहाँ पर प्लाज्मा मेम्ब्रेन को उसमें कंटिन्यूट बनाए रखने के लिए हम यहाँ पर पॉइंट फाइव परसेंट मीजोजाइम का उपयोग कर लेते हैं और दो परसेंट सेलुलोज का उपयोग करते हैं। तो सॉल्यूशन, इस सॉल्यूशन में अगर हम किसी सेल को रखते हैं तो वहाँ पर जो सेल के अंदर जो प्रोटोप्लास्ट पाया जाता है वो फटता नहीं है। और यहाँ पर जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसकी स्थिरता को बनाए रखने के लिए हम इसमें लगभग सेवन एम एम का मिलीमीटर का कैल्शियम क्लोराइड इसके अंदर ऐड कर देते हैं, जिससे कि प्रोटो सेल की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो प्रोटोप्लाज्म को कंटिन्यूट बनाए रखने का काम करती है। इस तरह हमने यहाँ पर इस टॉपिक के अंदर प्रोटोप्लाज्म को आइसोलेटेड करने की दो टेक्निक्स को हमने देखा है। पहली जो टेक्निक थी उसके अंदर मैकेनिकल टेक्निक थी और दूसरी है एंजाइमेटिक मेथड। एंजाइमेटिक मेथड के अंदर हमने चार तक चार चरणों का उपयोग किया जाता है, जिसमें पहला है पर्ण का निर्जमीकरण करना या स्टेरिलाइज करना लीफ को, दूसरा है लोअर एपिडर्मिस को हटाना और तीसरा है लीफ के जो छोटे छोटे सेगमेंट्स होते हैं उसमें लीफ को छोटे छोटे सेगमेंट में काट देना और फिर उसको एंजाइमेटिक सॉल्यूशन में रखना, फिर उससे प्रोटोप्लास्ट को आइसोलेटेड कर लेते हैं। अब प्रोटोप्लास्ट को इस प्रोसीजर से प्रोटोप्लास्ट को आइसोलेटेड करने के दो तरीके होते हैं, तो हम यहाँ पर उन दोनों तरीकों को ही पढ़ते हैं। यहाँ पर सेल से जो प्रोटोप्लास्ट हमें प्राप्त होता है, किसी भी लीफ को हमने निर्जमित किया, निर्जमित करने के बाद सेल से प्रोटोप्लास्ट को प्राप्त करने की दो विधि है। पहली एक चरण वन स्टेप मेथड, जिसके अंदर हम किसी भी जो लीफ है उस लीफ के अंदर उसका जो सॉल्यूशन होता है, लीफ को जब निर्मित करते हैं और फिर उसको सॉल्यूशन में जब हम डालते हैं तो उसके अंदर हम पीएच जो है उसकी five point five five percent रख, फाइव रखते हैं और उसके अंदर हम सेल्यूलोज एंजाइम और पेक्टिनेज एंजाइम और सार्बिटोल या फिर हम उसकी जगह मैनिटोल यूज़ कर सकते हैं। और लगभग चौबीस से लेकर छब्बीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर इसको रखा जाता है। एक साथ ही सारे सॉल्यूशंस का ऐड कर लिया जाता है और लगभग 16 से 18 घंटे तक इस अवस्था में ही लीफ को रखना पड़ता है। और फिर इसको हम 10 से 20 आरपीएम रोटेशन पर मिनट वाले एक हलित्र पर हम इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं। ऐसे बीकर के अंदर ही इसको रखा जाता है जिससे कि वो वो लगभग 16 से 18 घंटे तक इस लीफ और सॉल्यूशन के बीच में मिक्सर को मिक्स करता रहे, जिससे कि धीरे धीरे सेल वॉल जो है वो डिसअपेयर हो जाती है और प्रोटोप्लाज्म में प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ में प्राप्त हो जाता है। तो इसको हम वन वन स्टेप मेथड कहते हैं। ये वन स्टेप मेथड होता है। दूसरा एक मेथड है जिसे हम सेकंड स्टेप मेथड या द्विचरण विधि कहते हैं, जिसके अंदर हम किसी भी बीकर के अंदर जब हम आइस लीफ के जो सेगमेंट्स होते हैं पार्ट को जब हम डालते हैं तो उसके अंदर पॉइंट फाइव परसेंट जो है पेक्टिनेज एंजाइम्स डाल देते हैं और इसके अलावा इसके अंदर पॉइंट थ्री परसेंट जो है वो लगभग पोटेशियम डेक्सट्रेज ऐड कर दिया जाता है। इसके अलावा इसके साथ जब हम इसमें थर्टीन परसेंट मेंटोल सॉल्यूशन के अंदर डालकर इसको गर्म करते हैं लीफ के पार्ट्स को, तो लगभग पंद्रह मिनट तक हम इसको गर्म करते हैं और गर्म करने पर फिर इसको हम सेंट्रीफ्यूग करते हैं। सेंट्रीफ्यूग करने के बाद द्वितीय चरण के अंदर हम आ, उस सॉल्यूशंस के अंदर हम यहाँ पर जो आइसोलेटेड सेल होती है उसके अंदर हम दो परसेंट सेल्यूलेज एंजाइम डाल देते हैं और थर्टीन परसेंट फिर से मैनिटोल डाल देते हैं। और मैनिटोल डालकर अब हम आ, इसको फिर से थर्ट पी एच जो है इसकी पाँच पॉइंट पाँच परसेंट ही रखते हैं और लगभग डेढ़ घंटे तक तीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर इसको आ, इस सेल्स को रखा जाता है और फिर हमें जो प्रोटोप्लाज्म है वो आइसोलेटेड हो जाते हैं। इस विधि को हम यहाँ पर टू स्टेप मेथड कहते हैं, द्विचरण विधि कहते हैं, जहाँ पर हमने जो बीकर था उसके अंदर हमने दो बार सेल को गर्म किया, एक बार पंद्रह मिनट के लिए और दूसरा तीस मिनट के लिए। एक बार हमने लगभग डेढ़ घंटे के लिए इसको आइसोलेटेड किया। इस प्रकार हमें प्रोटोप्लाज्म और जो लीफ होते हैं उसके जो सेगमेंट्स होते हैं वो हमें प्राप्त हो जाते हैं। इस प्रकार ऊपर जो दिखाया गया डायग्राम है उसके अंदर हम देखते हैं कि जो किसी भी प्लांट सेल होती है उस प्लांट सेल के अंदर सेल वॉल प्रेजेंस है और प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंस है, जिसमें पेक्टिनेज एंजाइम्स की लगभग पॉइंट वन परसेंट से लेकर वन परसेंट तक और सेल्यूलेज एंजाइम जो है वन से लेकर टू परसेंट तक ऐड किया जाता है और फाइव हंड्रेड से लेकर एट हंड्रेड मिलीमोल का जो है सार्बिटोल यूज़ किया जाता है और पचास से लेकर हंड्रेड मिलीलीटर मिलीमोल पर लीटर इसके अंदर कैल्शियम क्लोराइड का यूज़ किया जाता है, जिससे कि हम यहाँ पर जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन युक्त प्रोटोप्लास्ट को हम प्राप्त कर सकते हैं। अब इसकी दो तकनीकी होती है जिसके अंदर हम इस आइसोलेटेड प्रोटोप्लास्ट को हमें अभी अभी इसको स्वच्छ करना होता है, सेडिमेंटेशन करना है, तो उसके दो दो, दो विधियाँ होती है। सबसे पहली विधि होती है जो उसके अंदर अवसादन या सेडिमेंटेशन या प्रक्षालन, इसको वॉशिंग कहते हैं, जिसके अंदर जो है जो प्रोटोप्लाज्म के जो बीकर के अंदर जो प्रोटोप्लास्ट के टुकड़े और लीफ के जो प्रोटोप्लास्ट और लीफ के जो सेगमेंट्स होते हैं वो दोनों ही इसके अंदर ऐड रहते हैं और इस एडेड पार्ट को सेंट्रीफ्यूगेशन के द्वारा इसको अलग किया जाता है, जिसके अंदर दूसरा जो मेथड होता है फ्लोटिंग मेथड प्लावक, तो ये डेंसिटी पर आधारित होता है और इसके अंदर जो प्रोटोप्लाज्म होते हैं वो वो अधिक घनत्व की कम घनत्व का युक्त जो कचरा रहता है वो ऊपर की ओर आ जाता है और प्रोटोप्लास्ट इसके अंदर नीचे की ओर टेस्ट ट्यूब में नीचे की ओर रह जाते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन के कारण, और उसके अंदर फिर उसको आइसोलेटेड कर लिया जाता है पिपेट की सहायता से। देखिए इस डायग्राम के अंदर इसी चीज़ को समझाया गया है। सबसे पहले हमने लीफ को स्टेरिलाइज़ किया, स्टेरिलाइज़ करने के बाद लीफ की एपिडर्मिस जो उसको पिल किया, पिल करने के बाद हमको लीफ जो है वो सेगमेंटेड रूप में प्राप्त हो जाती है और प्रोटोप्लाज्म प्लास्टर सेल जो है वो इसको एंजाइमिक मिक्सचर के साथ उसको ऐड कर दिया जाता है। फिर उसको पार्शियल वॉल को डाइजेस्ट कर दिया जाता है। अब जो वॉल होती है उसको सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन्स के अंदर इन प्रोटो पार्शियल जो प्रोटोप्लास्ट होते हैं और जो लीफ के जो पार्ट होते हैं उनको सेंट्रीफ्यूगेशन करने के बाद उसको आइसोलेटेड प्रोटोप्लास्ट को प्राप्त कर लिया जाता है और ऊपर से सेडिमेंटेशन या जो अवसादन होता है लीफ का कचरा जो होता है उसको हटा दिया जाता है और प्रोटोप्लास्ट आइसोलेटेड हो जाते हैं। प्रोटोप्लास्ट आइसोलेटेड होने के बाद दो प्रोटोप्लास्ट होते हैं, उन दोनों प्रोटोप्लास्ट का फ्यूज़न का हो जाता है और फ्यूज़न होने के बाद फ्यूज्ड प्रोटोप्लास्ट जो होते हैं उनके अंदर न्यूक्लियस का फ्यूज़न नहीं होता है, केवल जीव द्रव्य का ही फ्यूज़न होता है। थोड़ी देर बाद ही उस फ्यूज प्रोटोप्लास्ट के चारों ओर वॉल का जनरेशन वॉल बनने लगती है और सेल वॉल का निर्माण होने लगता है और इन के अंदर फर्स्ट डिवीज़न होने लगता है और यहाँ पर जो क्लम्प्स सेल का गुच्छा जो है वो बन जाता है डिवीज़न के कारण। प्रोटोप्लाज्म के अंदर डिवीज़न के कारण कुछ क्लस्टर बन जाता है और कॉलोनी फॉर्मेशन हो जाती है और इसी कॉलोनी को हम यहाँ पर कैलस टिश्यू कहते हैं, कैलस कहते हैं, कैलस का निर्माण होता है। उस कैलस के निर्माण के साथ ही इसके अंदर डिफरेंट टाइप के जो हार्मोन्स होते हैं उनको ऐड किया जाता है और ऐड करने के बाद इसके अंदर रूट और शूट का फॉर्मेशन हो जाता है और ये रूट और शूट का फॉर्मेशन होने पर इसको प्लांट को टेस्ट ट्यूब से किसी भी गमले के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है और गमले में ट्रांसफ़र करके इसको फिर किसी ग्रीन हाउस के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। इस तरह से हम किसी डिफरेंट टाइप के दो प्रोटोप्लास्ट या सेल को हम यहाँ पर फ्यूज़ करके हम प्रोटोप्लास्ट के द्वारा नए प्लांट को ग्रो करवा सकते हैं। तो इस मेथड के द्वारा यहाँ पर हमने प्रोटोप्लास्ट के द्वारा नए प्लांट का डेवलपमेंट यहाँ पर हमने इसको पढ़ा है टेक्निक को। अब यहाँ देखें तो हम किसी भी जब हम किसी सेल को, कैलेक्स को जब डेवलप करते हैं तो इसे किसी पर्टिकुलर कल्चर मीडियम के अंदर डेवलप कराना पड़ता है। तो कल्चर मीडियम यहाँ देखें तो हम कल्चर मीडियम यहाँ पर जो बना है उसको हम C P W thirteen M कहते हैं। तो सेल प्रोटोप्लास्ट वॉशिंग मीडियम कहते हैं उसको। और सेल प्रोटोप्लास्ट वॉशिंग मीडियम में जो है वो मैनिटोल जो होता है थर्टी परसेंट यूज़ किया जाता है, उसके लिए इसको थर्टीन एम कहते हैं, C P W thirteen M कहा जाता है। और इस कल्चर मीडियम में पोटेशियम नाइट्रेट है वो one hundred one milligram per litre डाला जाता है। पोटेशियम आयोडाइड है वो point sixteen milligram per litre, potassium hydrophosphate जो है वो twenty seven point two milligram per litre और कॉपर सल्फेट है वो फाइव एच टू ओ और इसकी मात्रा जो है वो point zero twenty five milligram per litre डाली जाती है। और कैल्शियम क्लोराइड जो है वो टू एच टू ओ वो लगभग एक हज़ार चार सौ अस्सी मिलीग्राम पर लीटर डाला जाता है। मैग्नीशियम सल्फेट है वो सेवन एच टू ओ वो लगभग दो सौ छियालीस एम जी पर लीटर डाला जाता है और मैनिटोल जो है वो थर्टीन परसेंट। और इस कल्चर मीडियम की जो पी एच है वो लगभग फाइव पॉइंट एट रखी जाती है। अब हम जो नेक्स्ट टेक्निक का यूज़ करने जा रहे हैं वो है somatic hybridization technique. Somatic hybridization technique के अंदर जो है वो दो डिफरेंट टाइप्स के जो प्लांट्स होते हैं उनका कायिक संकरण कराया जाता है, उसकी जो वेजिटेटिव पार्ट सेल्स होती है उनका उपयोग करते हैं और उनके अंदर पाई जाने वाली जो डिफरेंट वैरायटी है उसका उपयोग करके जो प्लांट है वो नया प्रोटोप्लास्ट का फ्यूज़न कर दिया जाता है। तो यहाँ पर हमने दो प्लांट लिए हैं, जैसे प्लांट वन है जो कि नॉन ग्रीन लीव्स पाई जाती है उसके अंदर, और सेकंड प्लांट है जो कि पेरेंट प्लांट है जिसके अंदर ग्रीन लीव्स प्रेजेंट होती है। दोनों से ही प्रोटोप्लास्ट का आइसोलेटेड किया गया तो फिर उसका एग्रीगेशन किया जाता है, उनका फ्यूज़न किया जाता है। फ्यूज़न करके प्रोटोप्लास्ट का फ्यूज़न हो जाता है। फ्यूज़न करके बाद हम उसको जब हम किसी कल्चर मीडिया पर ट्रांसफ़र करते हैं तो यहाँ पर जो है हाइब्रिड कॉलोनी का फॉर्मेशन हो जाती है। और हाइब्रिड जो कॉलोनीज होती है उसके अंदर दो अलग अलग तरह के जो प्रोटोप्लाज्म होते हैं उनका फ्यूज़न होता है, कैलेक्स का डेवलपमेंट होता है और कैलेक्स का डेवलपमेंट होकर फिर उससे प्लांटलेट्स का निर्माण होता है। और यहाँ पर इस तरह से उन प्लांट्स को ग्रो करवाया जा सकता है और नई प्लांट वेराइटी को डेवलप किया जा सकता है। इस प्रकार की जो टेक्निक होती है उसे हम somatic hybridization या कायिक संकरण तकनीक कहते हैं। अब यहाँ हम देखें तो यहाँ पर जो अगर हम किसी भी हाइब्रिड जो प्लांट होता है उसके अंदर जो प्रोटोप्लास्ट का फ्यूज़न किया जाता है तो प्रोटोप्लास्ट का फ्यूज़न जो है वो दो तरीके की प्रोसेस के ऊपर डिपेंड करता है। पहला है एक स्वतः या स्पॉन्टेनियस प्लास्टोप्लास्ट फ्यूज़न और दूसरा है इंड्यूस या प्रेरित protoplast fusion. तो सबसे पहले हम चलते हैं spontaneous protoplast fusion. Spontaneous protoplast fusion के अंदर जब प्रोटोप्लास्ट सेल को जब हम किसी भी लीफ से या प्लांट पार्ट से जब हम आइसोलेटेड कर लेते हैं तो और जब इनको हम ये जब आइसोलेटेड सेल्स होती हैं उनको जब हम कल्चर करते हैं तो ये मल्टी न्यूक्लिएट स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करती है और मल्टी न्यूक्लिएट स्ट्रक्चर जो है बहु को बहुकेंद्रिकी संरचना का निर्माण करती है और इसके अंदर जो सेल्स होती है वो लगभग दो से चालीस कोशिकाओं का एक पूरा क्लस्टर होता है और इस प्रकार की जो कोशिकाएं होती है उसे हम क्या होमोकैरियन कोशिकाएं कहते हैं। और ये जो है वो जो प्लांट्स होते हैं उसके अंदर जैसे इंट्रा स्पेसिफिक जो प्लांट होते हैं, इंटरा स्पेसिफिक अंतर्जातीय जो प्लांट्स होते हैं उसके लिए इनका उपयोग किया जाता है, लेकिन ये जो है ये रिसर्च के लिए उपयोग में नहीं आती है। Not use in research, इनका उपयोग हम रिसर्च के लिए नहीं कर सकते। अब हम देखें तो इसका उपयोग कहाँ पर होता है, तो हम इसका उपयोग जो है इन सेल्स का उपयोग जो है हम यहाँ प्लाज्मोडेस्मेटा जो पाए जाते हैं, दो पर्टिकुलर सेल्स होती है, उन सेल्स को जोड़ने के लिए या प्रोटोप्लास्ट की सेल के अंदर कंटिन्यूटी बनाए रखने के लिए जो प्लाज्मोडेस्मेटा पाए जाते हैं उसकी स्टडी के लिए ही हम उसकी स्टडी इसके अंदर कर सकते हैं प्लाज्मोडेटा की। और इसके अलावा यहाँ पे physiology of multi nucleate cells जो है यहाँ पर हम जो बहु कोश बहु न्यूक्लिएट कोशिकाएँ जो होती हैं उनकी कार्यकी के बारे में हम यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। और ये जो है वो कंट्रोल कंडीशन करती समसूत्री विभाजन जो होता है उसकी अवस्थाओं को यहाँ पर नियंत्रित किया जा सकता है और इसके अंदर जो न्यूक्लियस फ्यूजन की स्टडी के भी किया जा सकता है इन कोशिकाओं के अंदर। दूसरा जो है वो है इंड्यूस फ्यूजन्स, यानी कि प्रेरित म्यूटेशन जो है प्रोटोप्लाज्म फ्यूजन किस तरह से होता है। तो प्रेरित म्यूटे फ्यूज़न तो हम देखें तो यहाँ पर जो है वो जो प्रोटोप्लाज्म जो सेल्स होती है वो जो अलग अलग इंटर स्पेसिस से हम अगर प्राप्त करते हैं तो उनके अंदर नेगेटिवली चार्ज होता है और नेगेटिवली चार्ज होने के कारण वो दोनों कोशिकाएँ एक दूसरे को रिप्लेस करने का काम करती है, प्रतिकर्षित करती है और ये डिफरेंट स्पेसिस की प्रोटोप्लास्ट होती है प्लांट स्पेसिस के कारण। और इसका जब हम यूज़ करते हैं तो ये जैसे हम केमिकल्स का यूज़ करके इसको हम यहाँ पर फ्यूज़न करा सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर फ्यूकोजन या फ्यूकोजेनिक एजेंट का यूज़ हम इसके फ्यूज़न के लिए करते हैं। तो जैसे सोडियम नाइट्रेट है या फाइव इस टू चार हज़ार से लेकर छः हज़ार मॉलिकुलर वेट वाली जो पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल और डेक्सट्रोज और सल्फेट और जिलेटिन का यूज़ इसके लिए किया जाता है और उसके अलावा कैल्शियम का यूज़ भी इसके लिए किया जाता है, जिससे कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर जो नेगेटिव चार्ज आ जाता है, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर जो नेगेटिव चार्ज आता था, जो को जो जो नेगेटिव चार्ज जो लगभग दस मेगा एम दस एम बी से लेकर माइक्रोवोल्ट से लेकर पचास माइक्रोवोल्ट तक ये चार्ज होता है। और इस चार्ज को यहाँ पर कैल्शियम ऐड करके हम इसको कम कर सकते हैं। तो इस तरह से ये इंड्यूस फ्यूजन्स की विधियाँ हैं। अब इंड्यूस जो फ्यूज़न होता है उसकी तीन अलग अलग मेथड्स यहाँ पर दिए गए हैं। सबसे पहला है यांत्रिक यानी मैकेनिकल मेथड्स के द्वारा यहाँ पर हम प्रेरित म्यूटेशन करवा सकते हैं। दूसरा रासायनिक प्रक्रिया के द्वारा और तीसरा है विद्युतीय या इलेक्ट्रिक मेथड के द्वारा हम प्रोटोप्लाज्म का फ्यूज़न करा सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ देखते हैं मैकेनिकल मेथड्स के द्वारा। इस मैकेनिकल मेथड्स के अंदर थोड़े से जो प्रोटोप्लास्ट सेल्स होती है उसके अंदर माइक्रो पिपेट्स का यूज़ किया जाता है और इस माइक्रो पिपेट के प्रेशर के कारण जो है वो प्रोटोप्लास्ट सेल अपने आप ऑटोमेटिकली फ्यूज़ हो जाती है प्रेशर के कारण। और यहाँ पर इसको, इसी प्रक्रिया को हमने यहाँ पर इसको मैकेनिकल मेथड्स कहा है। दूसरा आता है रासायनिक संयोजन, केमिकल्स के द्वारा फ्यूज़न। तो यहाँ पर हम जिस मेथड को यूज़ करेंगे उसके अंदर सोडियम नाइट्रेट द्वारा प्रेरित जो इंड्यूस म्यूटेशन फ्यूज़न है उसको हम यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर लगभग जो प्रोटोप्लास्ट सेल होती है उसमें लगभग five into ten to the power four या लगभग पाँच से लेकर दो इंटू दस की घात पाँच प्रोटोप्लाज्म सेल का उपयोग हम इसके लिए कर सकते हैं। डेंसिटी वाले प्रोटोप्लाज्म का उपयोग यहाँ पर किया जाता है और इसको होमोसाइटोमीटर की सहायता से इसको आ, इसका मॉलिक्यूलर वेट ज्ञात किया जाता है और इसको पाँच मिनट के लिए सेंट्रीफ्यूग किया जाता है और ये सेंट्रीफ्यूग की जो रेट होती है वो लगभग हंड्रेड आर पी एम होती है, सौ रोटेशन पर मिनट के लिए होती है पाँच मिनट के लिए। और जिससे कि जो प्रोटोप्लास्ट सेल जो होती है वो क्लस्टर गुच्छे के अंदर आ जाती है और बॉल का निर्माण करती है। और इस समय ही यहाँ पर हम इसके अंदर पाँच पॉइंट पाँच सोडियम कार्बोनेट और दस परसेंट सुक्रोज के सॉल्यूशन को इसके अंदर हम ऐड कर देते हैं। और फिर से यहाँ पर दस आरपीएम रोटेशन पर मिनट के लिए सेंट्रीफ्यूज किया जाता है इन कोशिकाओं का। और ये जो सेंट्रीफ्यूशन है वो पाँच मिनट के लिए किया जाता है और यहाँ पर जो टेम्परेचर रखा जाता है वो थर्टी से लेकर thirty five degree Celsius temperature पर इनको पाँच मिनट के लिए रखा जाता है। अब इन प्रोटोप्लाज्म कोशिकाओं को वॉश बाथ पर ले जाया जाता है और इन्हें साफ़ करने के बाद ये सॉल्यूशन होता है, उस सॉल्यूशन को फिर से सेंट्रीफ्यूग किया जाता है और सेंट्रीफ्यूग करके अब की बार सेंट्रीफ्यूजेशन करने समय टू हंड्रेड आर पी एम दो सौ रोटेशन पर मिनट रखा जाता है और फिर प्राप्त जो आइसोलेटेड होती है उसको दो बार सेंट्रीफ्यूग करने के बाद उसको फिर से वॉश किया जाता है और फिर कल्चर मीडिया पे इसको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। इस प्रकार ये जो मेथड है वो केमिकल मेथड का यूज़ हम यहाँ पर, सोडियम नाइट्रेट मेथड का यूज़ हम यहाँ पर करते हैं। और इसका जो उपयोग है अब तक जो है वो पेंटिनिया और निकोटियाना के जो प्लांट है उसके ऊपर उसकी जो सेल्स है उसके फ्यूज़न के लिए किया गया है। और इसके अंदर जो सॉल्यूशन की पीएच है वो टेन पॉइंट फाइव से लेकर टेन पॉइंट फाइव रखी जाती है और कैल्शियम जो है वो दो परसेंट इसके अंदर यूज़ किया जाता है। और ये जो मेथड है वो केलर और मिल्चर के द्वारा यूज़ किया गया मेथड है प्रोटोप्लाज्म सेल के फ्यूज़न के लिए। अब हम दूसरा मेथड दे देखते हैं केमिकल मेथड के अंदर, जिसे पीजी या पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल मेथड भी कहा जाता है। और इस मेथड को है काओ और मुचालुक के द्वारा दिया गया था। और इस मेथड के अंदर जो हम प्रोटोप्लास्ट सेल्स होती है उसके अंदर जो पीजी सॉल्यूशन है उसको डाइल्यूट किया जाता है और डाइल्यूट करने के लगभग पीजी सॉल्यूशन में फोर्टी ट्वेंटी से लेकर फोर्टी परसेंट का जो पीजी सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं। और इसके अंदर हम जो पीएच है वो भी मेंटेन की जाती है। उसके अलावा इसके अंदर डाई मिथाइल सल्फोक्साइड का यूज़ इसके अंदर फ्यूज़न के लिए किया जाता है, जिससे कि अधिक से अधिक मात्रा में कोशिकाएँ जो होती है फ्यूज़ कोशिकाओं की हमें प्राप्ति की जा सकती है। केमिकल मेथड के अंदर ही तीसरा मेथड जो होता है उसके अंदर सॉल्यूशन के अंदर हम डेक्सट्रॉन और पॉलीविनाइल का भी यूज़ हम कर सकते हैं और इसके अंदर इसकी सहायता से हम प्रोटोप्लास्ट का फ्यूज़न कराकर प्रोटोप्लास्ट को फ्यूज़न प्लस प्लास्ट को हम आइसोलेटेड कोशिकाओं को प्राप्त कर सकते हैं। तीसरी जो तकनीक दी गई थी वो विद्युत संलयन ये एक तकनीक दी गई थी जो कि जिमरमैन के द्वारा दी गई थी और उन्नीस सौ बयासी के अंदर ये तकनीक दी गई थी और उन्होंने जो वो आइसोलेटेड प्रोटोप्लास्ट जो कोशिकाएं होती हैं उन दोनों के बीच के अंदर लगभग पॉइंट फाइव परसेंट से लेकर वन पॉइंट फाइव मेगा हर्ट्ज का तक का इलेक्ट्रिक करंट उन्होंने दो पोलर बाई इलेक्ट्रोफोरेसिस के ऊपर इन्होंने इन सेल्स को रख दिया था और इस तरह का जो पॉइंट फाइव से लेकर वन पॉइंट फाइव मेगा हर्ट्ज तक का इन्होंने इलेक्ट्रिक करंट प्रवाहित किया और धीरे धीरे इस करंट को बढ़ाकर उन्होंने वो एक सौ तीन वोल्ट पर सेंटीमीटर के हिसाब से इस करंट को उन्होंने मात्रा बढ़ाई और यहाँ पर हमने कैरियोगामी इसमें यहाँ पर जो न्यूक्लियस होता है उनका फ्यूज़न हो जाता है। और ये जो मेथड होता है वो यूनिडायरेक्शन होता है, यानी एक ही दिशा के अंदर वृद्धि करता है। इसके अंदर जो करंट सप्लाई होती है वो धीरे धीरे बढ़ाई जाती है, इसलिए इसको यूनिडायरेक्शनल मेथड करते हैं और जिसके अंदर बहुत कोशिकाओं को प्रोटोप्लास्ट का फ्यूज़न किया जा सकता है और बहुत अधिक मात्रा में इसको आइसोलेटेड किया जा सकता है। इस प्रकार यहाँ पर हम एक जिमरमैन द्वारा बनाए गए उपकरण को देखते हैं और जिसके अंदर जो वो बीच के अंदर दिखाया गया है, इस प्लेटिनम वायर के अंदर उन्होंने दो प्लेट्स के बीच में प्रोटोप्लास्ट को जो सेल्स होती है उनको आइसोलेटेड सेल्स को यहाँ पर डाला जाता है और डालने के बाद इसको इलेक्ट्रिक शॉक करंट प्रदान किया जाता है और यहाँ पर इलेक्ट्रिक सप्लाई के द्वारा यहाँ पर जो प्रोटोप्लाज्म सेल्स होती है उनको इस माइक्रो चैम्बर में डालकर उनको फ्यूज़न करवाया जाता है। तो ये जो मॉडल्स है वो जिमरमैन के द्वारा बनाया गया मॉडल है।